हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि एसएसटी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं, तो ये paper है 2019 वाला, जुलाई 2019 वाला। इसमें जो भी एसएसटी के क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके अलावा एनसीईआरटी की क्लास भी चल रही है हिस्ट्री और जियोग्राफी की, तो आप लोग देख सकते हैं एनसीईआरटी में जियोग्राफी की क्लास आती है दोपहर एक बजे और हिस्ट्री की क्लास आती है दोपहर दो बजे। तो आप लोग वो वीडियो भी अवश्य देखिएगा क्योंकि एसएसटी में एनसीईआरटी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है। क्लास सिक्स टू एट की जो भी हिस्ट्री, जियोग्राफी और पॉलिटी है कंप्लीट मैं पढ़ाऊंगी, तो वो वीडियो भी अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं प्रश्न पर। लिखा है, एथियन लोकतंत्र की निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता नहीं है? पहला विकल्प है, तीस से अधिक उम्र के उन सभी पुरुषों और महिलाओं को पूर्ण नागरिकता प्राप्त थी जो दास नहीं थे। दूसरा है, सभी नागरिकों को सेना व नौसेना में सेवाएं देनी होती थीं। तीसरा है, मामलों के निर्णयों के लिए आयोजित की गई सभाओं में सभी नागरिक उपस्थित होते थे। और चौथा है, कई पदों पर नियुक्तियां लॉटरी के माध्यम से की जाती थीं। तो प्रश्न का उत्तर देने से पहले एथियन लोकतंत्र के बारे में जानना आवश्यक है, तो चलिए जान लेते हैं इसके बारे में। तो एथेंस के यूनानी शहर में एथियन लोकतंत्र छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास विकसित हुआ था, जिसमें एथेंस शहर और एटिका के आसपास के क्षेत्र शामिल हैं। एथियन लोकतंत्र दुनिया का पहला ज्ञात लोकतंत्र है, तो इसे भी याद रखिएगा। इसमें विशेष एथियन लोकतंत्र की विशेषता नहीं है पूछी गई है। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर होगा कि 30 से अधिक उम्र के उन सभी पुरुषों और महिलाओं को पूर्ण नागरिकता प्राप्त थी जो दास नहीं थे। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, समुद्रगुप्त की निम्नलिखित में से कौन सी नीति थी जो विशिष्ट रूप से दक्षिणापथ शासकों के लिए थी? पहला विकल्प है, उनके साम्राज्यों को उखाड़ फेंका गया और उन्हें समुद्रगुप्त के साम्राज्य का अंग बनाया गया। दूसरा है, उन्होंने समुद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार की और अपनी पुत्रियों का विवाह उससे किया। तीसरा है, वे उपहार लाते थे, उसके आदेशों का पालन करते थे और उसके दरबार में उपस्थित होते थे। और चौथा है, इन्होंने हार स्वीकार की व इन्हें पुनः शासन के लिए अनुमति दी गई।
तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है। इन्होंने हार स्वीकार की व इन्हें पुनः शासन की अनुमति दी गई। तो ऐसे बारह शासक थे जो जिन्होंने क्या किया कि अपनी पराजय को स्वीकार कर लिया और आत्मसमर्पण कर दिया, फिर इन्हें पुनः शासन करने की अनुमति दे दी गई। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न काफी बड़ा है और मिलान करना है। इसमें लिखा है निम्नलिखित का मिलान कीजिए। तो चलिए मिलाते हैं। लिखा है कला की वह तकनीक जो असली जैसी तस्वीरों को बनाने में सहायक थी, तो वह थी तैल चित्रकला। तो ए को मिलाएंगे चौथे से। उसके बाद बी में लिखा है चित्रकारी जिसमें भारतीय भूदृश्यों को अनूठा अनछुआ दिखाया जाता था, तो यह होती है नयनाभिराम, इसे मिलाएंगे पहले से। सी में लिखा है भारत में यूरोप वासियों की ऐश्वर्यपूर्ण जीवन शैली, धन संपदा और रौब दाब दर्शाती चित्रकला, तो ये है रूप चित्रण, इसे मिलाएंगे दूसरे से, और डी बचा है तो इसे मिला देंगे तीसरे से। ब्रिटिश साम्राज्यवादी इतिहास और विजयी दृश्यों को चित्रित करने वाली चित्रकला इतिहास चित्रकला। तो ए का चौथा, बी का पहला, सी का दूसरा और डी का तीसरा, पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है 18वीं शताब्दी के अंतिम चरण में बम्बई, मद्रास और बंगाल प्रेसिडेंसियों का विकास ईस्ट इंडिया कंपनी के किन व्यापारिक केंद्रों से हुआ? पहला विकल्प है सूरत, मद्रास, कलकत्ता, दूसरा है नागपुर, मदुरै, दिल्ली, तीसरा है पुणे, मद्रास, कलकत्ता और चौथा है सूरत, मदुरै, दिल्ली। तो इस प्रश्न के लिए पहला विकल्प सही है सूरत, मद्रास, कलकत्ता। तो एनसीईआरटी जब आप पढ़ेंगे तो आप लोगों को ये सब डिटेल में पढ़ने के लिए मिलेगा और वहीं से प्रश्न बनते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है ए और बी कथनों पर बौद्ध महायान के संदर्भ में विचार कीजिए, सही उत्तर का चयन कीजिए। लिखा है बौद्ध धर्म के इस रूप में बुद्ध की उपस्थिति कुछ संकेतों का उपयोग करते हुए मूर्तियों में दिखाई गई है। महायान बौद्ध के आने के साथ ही बोधिसत्व में विश्वास समाहित हुआ। तो इस प्रश्न में ए गलत है लेकिन बी सही है। दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है।
बौद्ध धर्म की दो शाखाएं हैं, हीनयान और महायान। गौतम बुद्ध के बारे में क्या-क्या याद रखना है? इनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था। ज्ञान की प्राप्ति इन्हें बोध गया में हुई थी। प्रथम उपदेश इन्होंने सारनाथ में दिया था और इनका महापरिनिर्वाण कुशीनगर में हुआ था। तो आप लोगों को इतने महत्वपूर्ण बिंदु गौतम बुद्ध के बारे में याद रखने हैं। अगला प्रश्न है, महलवारी और रैयतवारी राजस्व प्रणालियों के संदर्भ में ए और बी कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। लिखा है, महलवारी बंगाल प्रेसिडेंसी के उत्तर पश्चिमी प्रांतों के लिए युक्ति थी, जबकि रैयतवारी ब्रिटिश नियंत्रण वाले दक्षिण भारतीय इलाकों के लिए थी। दूसरा लिखा है, महलवारी में गांव का मुखिया पूरे गांव के संकलित राजस्व को कंपनी को अदा करता था, जबकि रैयतवारी में किसानों के साथ सीधा समझौता किया जाता था। तो अब इसमें बताने हैं कि कौन सा विकल्प सही है। तो इसमें दोनों ही सही हैं। ए और बी दोनों दो राजस्व व्यवस्थाओं के बीच अंतर को सही स्पष्ट करते हैं। तीसरा विकल्प इसमें सही है। तो इसमें जो भी लिखा हुआ है बिल्कुल सही है। तो महलवारी और रैयतवारी, तो जो महलवारी है इसमें क्या हुआ, तो महलवारी जो है प्रणाली ये किसने तैयार की, तो 1822 में अंग्रेज हॉल्ट मैकेंजी ने इस प्रणाली को तैयार किया था। और रैयतवारी प्रणाली को अलेक्जेंडर रीड और थॉमस मुनरो द्वारा तैयार किया गया था। तो ये दोनों बातें याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, सूफी संत के मकबरे को जाना जाता है, ये प्रश्न पहले भी पूछा गया है। तो पहला विकल्प है खानकाह, दूसरा विकल्प है ईदगाह, तीसरा विकल्प है गुलफरोसा और चौथा विकल्प है दरगाह। तो सूफी संतों के मकबरे को दरगाह कहते हैं, चौथा विकल्प इसमें सही है। खानकाह क्या होता है, तो चिश्ती संप्रदाय के सूफी संतों के निवास को खानकाह कहते हैं। वे यहाँ अपनी शिक्षाओं का प्रचार करते हैं। ईदगाह क्या है? ईद की नमाज एक खाली सार्वजनिक जगह पर आयोजित की जाती है जिसे ईदगाह कहा जाता है। खुलफरोसा, खुलफरोसा क्या है? यह अगस्त के महीने में दिल्ली के मेहरौली में सभी समुदायों द्वारा मनाया जाने वाला फूलों का त्योहार है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, विशिष्टाद्वैत का सिद्धांत 11वीं शताब्दी में प्रस्तावित किया गया। ये प्रश्न पहले भी पूछा गया था, फिर 2019 में भी पूछा गया, इसीलिए प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को पढ़ना आवश्यक है। तो लिखा है, पहला विकल्प है रामानुज द्वारा, दूसरा है बासवन्ना द्वारा, तीसरा है एकनाथ द्वारा और चौथा है सखुबाई द्वारा।
तो विशिष्टाद्वैत का सिद्धांत ग्यारहवीं शताब्दी में प्रस्तावित किया गया रामानुज द्वारा। पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, भारत में 1772 में स्थापित की गई दीवानी अदालत के संबंध में ए और बी कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। लिखा है, यह एक फौजदारी अदालत थी। दूसरा है, यह यूरोपियन जिलाधीशों की अध्यक्षता में चलता था। ये प्रश्न भी पहले पूछा जा चुका है। तो इस प्रश्न में ए गलत है, यह फौजदारी अदालत नहीं थी। ए गलत, बी सही, दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, गैरिसन नगर से अभिप्राय है। पहला विकल्प है, नगर से लगी हुई भूमि जो इसे माल की आपूर्ति करती है। दूसरा है, किले बंद बसाव जहां सैनिक रहते हैं। तीसरा है, वह स्थान जहां विभिन्न उत्पादन केंद्रों के माल को बेचा जाता है। और चौथा है, एक महत्वपूर्ण व्यापारिक पत्तन नगर। तो गैरिसन नगर से अभिप्राय है किले बंद बसाव जहां सैनिक रहते हैं। दूसरा विकल्प इसमें सही है। तो गैरिसन किसी विशेष स्थान पर तैनात सैनिकों के लिए सामूहिक शब्द है जो मूल रूप से इसकी रक्षा के लिए तैनात हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, जब लंदन में अपराह्न दो बजे हैं तो भारत में साढ़े सात अपराह्न का समय है। कारण लिखा है, भारत ग्रीनविच के पूर्व में बयासी अंश तीस मिनट पूर्व में स्थित है। दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन और कारण दिए गए हैं और बताना है। तो दोनों ही बिल्कुल सही लिखे हुए हैं और जो कारण है वह अभिकथन की सही व्याख्या कर रहा है। तीसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, लिखा है, समय क्षेत्र पर दिए गए ए बी सी कथनों पर विचार कीजिए, सही उत्तर का चयन कीजिए। लिखा है, कुछ देशों का देशांतरी विस्तार अधिक होता है जिसके कारण वहां एक से अधिक मानक समय अपनाए गए हैं। दूसरा है, पृथ्वी को एक एक घंटे वाले 24 मानक क्षेत्रों में 24 समय क्षेत्रों में बांटा गया है। तीसरा है, प्रत्येक क्षेत्र 15 अंश देशांतर के क्षेत्र को घेरता है। तो तीनों ही बिल्कुल सही हैं। ए सही है, बी सही, तीनों ही सही हैं। ए बी सी सभी सही हैं। चौथा विकल्प इसमें सही है।
अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, पृथ्वी की सतह से शुरू कर वायुमंडल की परतों के सही क्रम का चयन कीजिए। लिखा है, समताप मंडल, मध्य मंडल, वायुमंडल वायुमंडल, बहिर्मंडल, क्षोभ मंडल, यानी कि क्रम बताना है, पृथ्वी की सतह से शुरू करना है और ऊपर की तरफ जो भी परतों का क्रम है वह बताना है। तो इसमें सही विकल्प देख लेते हैं कौन सा है। तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक होती है क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल के बाद समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, फिर वायु बाह्य मंडल, फिर बहिर्मंडल, यानी कि दूसरा विकल्प इसमें सही है। क्षोभ मंडल सबसे पहले पृथ्वी के पास होती है, फिर समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, फिर वायुमंडल, फिर बहिर्मंडल। अब प्रश्न पूछा जाता है कि ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है, तो वह समताप मंडल में पाई जाती है। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, तो 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, ऋतुएं निम्नलिखित कारणों में से किस कारण से होती हैं? तो ऋतुओं का कारण क्या है? पृथ्वी का परिक्रमण और एक ही दिशा में उसके अक्ष का झुका होना ऋतुओं का कारण है। तीसरा विकल्प इसमें सही है। दिन रात होने का क्या कारण है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगला प्रश्न है, प्रतिशत के अनुसार पृथ्वी के वायुमंडल में कौन सा प्रमुख संघटक है? पहला विकल्प है ऑक्सीजन, दूसरा है कार्बन डाइऑक्साइड, तीसरा है नाइट्रोजन और चौथा है हीलियम। तो सबसे अधिक पाई जाती है नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत, सेवेंटी एट परसेंट। तीसरा विकल्प इसमें सही है। ऑक्सीजन होती है लगभग इक्कीस प्रतिशत और एक प्रतिशत में carbon dioxide, hydrogen, argon, neon, ये सभी अन्य गैसें पाई जाती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, महासागरीय धाराओं के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? लिखा है, ठंडी धाराएं ध्रुवीय अथवा उच्च अक्षांशों से जल को उष्णकटिबंधीय अथवा निम्न अक्षांशों की ओर ले जाती हैं। दूसरा लिखा है, लेब्राडोर एक गर्म धारा है। तीसरा है, जिस स्थान पर गर्म और ठंडी धाराएं मिलती हैं वह विश्व विश्व का सर्वोत्तम मत्स्यन क्षेत्र माना जाता है। ये प्रश्न भी पहले पूछा गया है। तो इसमें पहला सही है, ठंडी धाराएं ध्रुवीय अथवा उच्च अक्षांशों से जल को उष्णकटिबंधीय अथवा निम्न अक्षांशों की ओर ले जाती हैं। और सी सही है, जिस स्थान पर गर्म और ठंडी धाराएं मिलती हैं वह स्थान विश्व का सर्वोत्तम मत्स्यन क्षेत्र माना जाता है। ए और सी सही है। दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अब बी क्यों गलत है?
बी में लिखा है कि लेब्राडोर एक गर्म धारा है, ये गर्म नहीं ठंडी यानी शीत धारा है, इसलिए बी गलत है। अगला प्रश्न है, हिमनद के निक्षेपण को कहा जाता है। पहला विकल्प है समुद्री गुफा, दूसरा है हिमोढ़, तीसरा है लोयस और चौथा है तटबंध। तो हिमनद के निक्षेपण को हिमोढ़ कहा जाता है, दूसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, ए और बी निम्नलिखित वनस्पतियों में से किसकी विशेषताओं का वर्णन करते हैं? लिखा है यह वनस्पति उत्तरी गोलार्ध के उच्च अक्षांशों में पाई जाती है, इसे टैगा नाम से भी जाना जाता है। तो यह वर्णन कर रही है शंकुधारी वन का, तीसरा विकल्प इसमें सही है। तो शंकुधारी जो वन है वह पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां तापमान कम होता है, ये भी याद रखिएगा। अगला अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन की विशेषता नहीं है? पहला विकल्प है मैदानी क्षेत्र में ऑक्स बो लेक चाप झील चिन्हित है। दूसरा है मैदानी क्षेत्र में जनसंख्या घनत्व अति अधिक है। तीसरा है डेल्टा क्षेत्र मैंग्रोव वनों से आच्छादित हैं। और चौथा है भूमि कृषि के लिए इस क्षेत्र में कर्तन और दहन कृषि की जाती है। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। विशेषता नहीं है पूछा गया है, इसलिए चौथा विकल्प इसका उत्तर है। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र और उसकी सहायक नदियां मिलकर भारतीय उपमहाद्वीप में गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन बनाती हैं और यहाँ पर सुंदरवन का विशाल डेल्टा और विशाल गंगा का मैदान पाया जाता है और यहाँ घनी आबादी भी पाई जाती है। तो ये सब बातें आप लोगों को याद रखनी है। अगला प्रश्न है, तैराक मृत सागर में तैर सकते हैं क्योंकि? पहला विकल्प है पवनें सागर जल की सतह पर तीव्र गति से चलती हैं। दूसरा है इस सागर में ठंडी धाराओं की अपेक्षा गर्म धाराओं की उत्पत्ति अधिक है। तीसरा है यह सागर निम्न ज्वार भाटों की अपेक्षा उच्च ज्वार भाटों को अधिक अनुभव करता है। और चौथा है नमक की मात्रा की अधिकता सागर को सघन बनाती है। तो तैराक जो है मृत सागर में तैर सकते हैं क्योंकि नमक की मात्रा की अधिकता सागर को सघन बनाती है। चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भूमि उपयोग के संदर्भ में ए और बी कथनों पर विचार कीजिए, सही उत्तर का चयन कीजिए। लिखा है भूमि उपयोग से आशय भूमि का केवल कृषि और वन के लिए उपयोग है। दूसरा है भूमि उपयोग मुख्यतः अपनी स्थलाकृति के द्वारा निर्धारित होता है। तो इसमें बताना है कौन सा विकल्प सही है।
तो इसमें ए और बी दोनों ही गलत हैं। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है, क्योंकि इसमें लिखा है भूमि उपयोग से आशय भूमि का केवल कृषि और वन के लिए, तो केवल लगा है, ये इसलिए गलत है क्योंकि भूमि का उपयोग केवल कृषि और वन के लिए नहीं किया जाता, आवास, उद्योग, व्यवसाय इन सब के लिए भी किया जाता है, यातायात के लिए, इसलिए यह गलत है। आगे लिखा है भूमि उपयोग मुख्यतः अपनी स्थलाकृति के द्वारा निर्धारित होता है, तो भूमि का उपयोग स्थलाकृति द्वारा ही निर्धारित नहीं होता, बल्कि भूमि का उपयोग मिट्टी, जलवायु, खनिज और पानी की उपलब्धता जैसे भौतिक कारकों से निर्धारित होता है, इसलिए ये दोनों ही गलत हैं, ए और बी दोनों गलत हैं। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न है, रक्षक मेखलाएं मदद करती हैं। पहला विकल्प है पवन की गति को रोकथाम कर मृदा आवरण के संरक्षण में, दूसरा है मृदा में नमी बनाए रखने में, तीसरा है मृदा के ऊपर से जल के प्रवाह को मंद करने में और चौथा है अवनालिकाओं को बनने से रोकने और मृदा क्षय को बचाने में। तो रक्षक मेखलाएं मदद करती हैं पवन की गति को रोकथाम कर मृदा के आवरण के संरक्षण में। पहला विकल्प इसमें सही है। इन्हें ही शेल्टर बेल्ट कहते हैं, यहाँ पर लिखा भी है। तो ये शेल्टर बेल्ट क्या होती हैं? पेड़ों और झाड़ियों से बनी वनस्पति की पट्टियां हैं जो तटों पर उगती हैं। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न है, मृदा परिच्छेदिका की मोटाई को कौन निर्धारित करता है? पहला विकल्प है उच्चावच, दूसरा है समय, तीसरा है वनस्पति जात और चौथा है जलवायु। तो मृदा परिच्छेदिका की मोटाई निर्धारित करता है समय, दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। तो मृदा परिच्छेदिका क्या होती है? तो मृदा परिच्छेदिका मिट्टी की एक ऊर्ध्वाधर काट है जो सतह के समानांतर चलने वाली परतों से बनी होती है। अगला प्रश्न है, वितरण के आधार पर संसाधनों को वर्गीकृत किया जा सकता है। वितरण के आधार पर पूछा गया है। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है सर्वव्यापक संसाधन और स्थानिक संसाधन। अगला प्रश्न है, नारी मताधिकार आंदोलनकारियों की निम्नलिखित में से कौन सी मुख्य मांग है? लिखा है महिलाओं के लिए मताधिकार, दूसरा है महिलाओं के लिए नौकरशाही भूमिका का अधिकार, तीसरा है धनी महिलाओं के लिए वयस्क मताधिकार और चौथा है श्रम वर्ग के लिए वयस्क मताधिकार। तो इस प्रश्न के लिए पहला विकल्प सही है, महिलाओं के लिए मताधिकार।
अगला प्रश्न है, जातकों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? लिखा है, इनकी रचना सामान्य लोगों द्वारा की गई जिन्हें बौद्ध भिक्षुओं द्वारा लिखा गया और उनका संकलन किया गया। दूसरा है, इनकी रचना सामान्य लोगों द्वारा की गई जिन्हें जैन साधुओं द्वारा लिखा गया और उनका संकलन किया गया। तीसरा है, इनकी रचना बौद्ध भिक्षुओं द्वारा की गई जिन्हें सामान्य लोगों द्वारा लिखा गया और उनका संकलन किया गया। और चौथा है, इनकी रचना जैन साधुओं द्वारा की गई जिन्हें सामान्य लोगों द्वारा लिखा गया और उनका संकलन किया गया। तो इस प्रश्न के लिए पहला विकल्प सही है। जातक कथाएं जो हैं इनकी रचना सामान्य लोगों द्वारा की गई जिन्हें बौद्ध भिक्षुओं द्वारा लिखा गया और उनका संकलन किया गया। पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, आईने अकबरी के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? लिखा है, यह अकबरनामा शीर्षक के अंतर्गत अकबर के शासन के इतिहास की तीन जिल्दों में से पहली जिल्द है। दूसरा है, इसमें अकबर के पूर्वज और अकबर के शासन की घटनाओं का विवरण दिया गया है। तीसरा है, यह मिर्जा हाकिम द्वारा लिखी गई है जो अकबर के दरबारियों में से एक था। और चौथा है, यह अकबर के प्रशासनिक विविध पहलुओं के विषय में संपन्न सांख्यिकीय विवरण प्रस्तुत करता है। तो आईने अकबरी की रचना की थी अबुल फजल ने, ये भी याद रखिए। और इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है कि यह अकबर के प्रशासन के विविध पहलुओं के विषय में संपन्न सांख्यिकीय विवरण प्रस्तुत करता है। चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने अपनी कृतियों को भी शामिल करते हुए बाबा गुरु नानक की रचनाओं को गुरुमुखी में संकलित किया? पहला विकल्प है गुरु गोविंद सिंह, दूसरा है गुरु अंगद, तीसरा विकल्प है गुरु अर्जन और चौथा विकल्प है गुरु तेग बहादुर। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, गुरु अंगद। अगला प्रश्न है, ए और बी सूची पर विचार कीजिए। सूची ए में विभिन्न प्रकार के ग्रामीण रोजगार हैं, सूची बी में विभिन्न प्रकार के ऋण हैं, यानी मिलान करना है। चलिए मिलाते हैं। तो कृषि श्रमिक, इसे मिलाएंगे पहले से स्वास्थ्य और बेमौसम उपभोग। बड़ा किसान, इसे तीसरे से मिलाएंगे कृषि संसाधन संयंत्र के लिए सरकारी ऋण। मध्यम किसान, उर्वरक कीटनाशी बीज। तो इस क्रम में ए का पहला, बी का तीसरा और सी का दूसरा, तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है।
अगला प्रश्न है, दादन व्यवस्था के अंतर्गत बुनकर और सौदागर के बीच निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से व्यापार का कौन सा रूप है? सही विकल्प का चयन कीजिए। लिखा है, सौदागर से न्यूनतम बोली पर सूत खरीदा जाता और कपड़ा ऊंची बोली पर बेचा जाता। दूसरा है, सौदागर द्वारा सूत बुनकर को बेचा जाता और बुनकर अपनी खपत के लिए कपड़ा बनाता। तीसरा विकल्प है, सौदागर द्वारा सूत की आपूर्ति बुनकर के लिए की जाती और तैयार कपड़ा बुनकर से कम कीमत पर वापस खरीदा जाता। और चौथा है, बुनकर सूत खुले बाजार से खरीदते और कपड़ा कीमत कम कीमत पर सौदागर को बेचते। तो इस प्रश्न के लिए तीसरा विकल्प सही है, सौदागर द्वारा सूत की आपूर्ति बुनकर के लिए की जाती और तैयार कपड़ा बुनकर से कम कीमत पर वापस खरीदा जाता। तीसरा विकल्प इसमें। इसके पहले ये जान लीजिए कि जो दादन व्यवस्था है यह घरेलू विनिर्माण की एक प्रणाली थी जो सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के दौरान पश्चिमी यूरोप के ग्रामीण क्षेत्रों में प्रचलित थी। तो ये जान लीजिए इसके बारे में। अगला प्रश्न है, ए से ई पर विचार कीजिए जिसमें टमाटर का केचप उपभोक्ता तक पहुंचाती बाजार की श्रृंखला को आगे पीछे करके लिखा गया है, यानी इन्हें क्रम से लगाना है। तो चलिए लगाते हैं। तो इनको सबको पहले पढ़ना होगा। लिखा है, सोना पड़ोसी दुकान से टमाटर का केचप ऑर्डर करती है, किसान टमाटर का बीज स्थानीय व्यापारी से खरीदता है। सी में लिखा है, थोक विक्रेता व्यापारी सब्जी मंडी में टमाटरों के लिए बोली लगाता है। और डी में लिखा है, एक छोटे शहर की खाद्य संस्करण आधारित इकाई टमाटरों को खरीदती है। और ई में लिखा है, विपणन करने वाली कंपनी भंडारों को केचप की आपूर्ति करती है। तो इसमें सबसे पहले नंबर पे आएगा बी, किसान टमाटर का बीज स्थानीय बाजार, स्थानीय व्यापारी से खरीदता है, बाजार नहीं सॉरी, स्थानीय व्यापारी से खरीदता है। थोक विक्रेता व्यापारी सब्जी मंडी में टमाटरों के लिए बोली लगाता है, दूसरे नंबर पर आएगा। एक छोटे शहर की खाद्य प्रसंस्करण आधारित इकाई टमाटरों को खरीदती है, ये तीसरे नंबर पर आएगा, ये चौथे पर आएगा और ये पांचवें पर आएगा। ये क्रम रहेगा। तो सबसे पहले आएगा बी, फिर सी, फिर डी, फिर ई, फिर ए, यानी कि पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, कोई व्यक्ति जिला जज के न्यायालय द्वारा दिए गए फैसले से असंतुष्ट हुआ है तो अपील प्रणाली के अनुसार वह निम्नलिखित न्यायालयों में से किसमें अपील कर सकता है? पहला विकल्प है सत्र न्यायालय, दूसरा है उच्चतम न्यायालय, तीसरा है उच्च न्यायालय और चौथा है जांच न्यायालय।
तो यदि कोई व्यक्ति जिला जज के न्यायालय द्वारा दिए गए फैसले से असंतुष्ट है तो वह उच्च न्यायालयों में, उच्च न्यायालय में अपील कर सकता है। तीसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, भारतीय संसद पर दिए गए ए और बी कथनों पर विचार कीजिए। लिखा है, कोई भी राजनीतिक दल जिसके पास लोकसभा में कितने भी संसदीय सदस्य हों वह सरकार बना सकती है। बी में लिखा है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति संसद के अंग हैं। तो इसमें केवल बी सही है कि लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति संसद के अंग हैं, केवल बी सही है। दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। पहला क्यों गलत है? क्योंकि लोकसभा में बहुमत वाली पार्टी ही सरकार बना सकती है, इसलिए ये पहला गलत है। बी इसमें से केवल सही है। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथन का पठन कीजिए। लिखा है, सत्ता के दुरुपयोग की रोकथाम के लिए भारतीय राज्य कई नियंत्रण और संतुलन रखता है। ऊपर दिए गए कथन में भारतीय राज्य के अर्थ को प्रदर्शित करने वाले सही विकल्प का चयन कीजिए। लिखा है, पहला विकल्प है भारतीय केंद्रीय सरकार, दूसरा है भारतीय अधिकारी तंत्र, तीसरा है कोई भी राज्य सरकार और चौथा है भारतीय राजनीतिक व्यवस्था। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था। अगला प्रश्न है, रंग भेद की प्रथा पर दिए गए ए और बी कथनों पर विचार कीजिए। कथन ए में लिखा है, यह प्रथा जातियों के बीच भेदभाव करती है परंतु सभी को मत देने की अनुमति प्रदान करती है। कथन बी में लिखा है, यह प्रथा जातियों को एक दूसरे से मिलने से रोकती है परंतु सभी को समान रूप से सार्वजनिक सुविधाएं प्रदान करती है। तो इसमें बताना है कि कौन से सही है। तो इसमें दोनों ही कथन गलत लिखे हुए हैं, ए और बी दोनों गलत हैं। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन ग्राम पंचायत में चुन कर आते हैं और कार्य संभालते हैं? पहला विकल्प है सरपंच, दूसरा है वार्ड के सदस्य, तीसरा है सचिव और चौथा है ग्राम सभा सदस्य। तो इसमें सरपंच और वार्ड के सदस्य चुनकर आते हैं, ए और बी, यानी कि पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है, पहला विकल्प ए और बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कार्यों में से पटवारी लेखपाल का उत्तरदायित्व कौन सा है? पहला विकल्प है सामूहिक संपत्ति का निर्माण और रखरखाव, दूसरा है भूमि विकास के लिए रोजगार योजनाओं को लागू करना। तीसरा है शिकायतों की जांच पड़ताल के द्वारा भूमि संबंधी विवादों को रोकना। और चौथा है भूमि मापन और आलेखों को सुरक्षित करना। तो पटवारी यानी लेखपाल का उत्तरदायित्व है भूमि मापन और आलेखों को सुरक्षित रखना। चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन स्थानीय शहरी प्रशासन के कार्य के संदर्भ में सही है? पहला विकल्प है नगर निगम का आयुक्त वर्ष का बजट बनाता है और निर्णय लेता है। दूसरा है वार्ड के पार्षदों द्वारा आयुक्त चुना जाता है और इसे रिपोर्ट करते हैं। तीसरा है शासन के मामलों के हल के लिए वार्ड पार्षदों की समितियां बनती हैं। और चौथा है वार्ड पार्षदों का पार्षदों का सरपंच मुखिया होता है। तो इसमें तीसरा विकल्प सही है, शासन के मामलों के हल के लिए वार्ड पार्षदों की समितियां बनती हैं। तीसरा विकल्प इसमें सही है। तो ये paper था जुलाई 2019 वाला। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको किसी भी प्रश्न में डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।